और आज हमारे साथ दस बुजे खास गेस्ट में मासलस के सौरब मुखर जी हैं बहुत बहुत शुक्रिया सौरबाद समय देने के लिए गुद बॉर्निंग तु यू सबसे पहले तो यही समझना चाहेंगे बाजार जिसना की तेजी दिखा रहा है स्पेशली मिट कैप, स्मॉल कैप और वी आर अल्मोस नियर ट्वेंटी के हो लिए हमने बीसार को सिर्फ एक किसिंग डिस्टन से ही छोड़ दिया लेकिन इस तेजी के बाद भी कई जगाओं पर अभी भी कहां-कहां आपको वैलिएशन लगती हैं कि कैच अच अप कर सकती है किस नहीं से आप सेकिंड आपको पैन आउट होते देख सकते हैं, मार्केट पर इस वक्ट व्यू क्या बन रहा है? कोटक बैंक, ICICI बैंक, बजाज फाइनांस का भी मेरे ख्याल से अच्छे नंबर आएंगे. मुविंग फॉरवर्ड अगर मैं पार्मा में हमारी होल्डिंस की बात करों, डिवीज लैब हमारी काफी बड़ी होल्डिंग है. मैं हमको जो नजर आ रहा है कि earnings आउट लोक अच्छी है, नंबर आच्छे आ रहे है, economy की हालत सुद्र है, और याद रखिए हम rate cycle के बिल्कुल चोटी पे है. लास्ट डेर साल दुनिया भर में हिंदुस्तान इंक्लूड़िड, दुनिया भर में rates उपर गए है, उसके बावजूद अच्छी earnings growth आ रही है, यह बहुत rarely होता है, बहुत rarely होता है कि rate cycle के बाद अच्छी earnings आती है, जैसे ऐसे अगले दो साल में rates नीचे की तरफ जाएंग positive बन रहा है, इस बार की earnings को देखने के बाद या पिछले एक दो quarters की earnings देखने के बाद, भले आपने उसको लिया ना हो, बठाँ आपके वो watch list में है वो. जो stocks की मैं बात कर रहा हूँ, प्लस जो stocks आप screen पे चलका रहे हो, इसमें मेरा खुद का निवेश है, मेरे parents का निवेश है, और Marcellars के करीबन 10,000 clients का भी निवेश है, अगर मैं forward looking की बात करूँ, कहां पे मेरे को लग रहा है कि earnings momentum और improve होगी, तो पहला मेरा नजर जाए का pharma की तरह, यहाँ पे हमने डिवेश लाब में काफी बड़ा निवेश किया था, लास्ट येर नॉवेंबर डिसमर में उस position को triple किया था, और हमने इसलिए किया है, विकोज हमको लग रहा है कि US में pharma की shortage है, वो shortage बड़ेगी, चाइना दुनिया का सबसे बड़ा active pharmaceutical ingredient manufacturer है, जैस हरोज अगबार में दिखता है, चाइना और US के बीच में गर्मा गर्मी चल रही है, इसलिए इंडिया को market share प्राप्त होगा, API में, चाइना दसगुना बड़ा है इंडिया से, API में, डिवीज इंडिया का सबसे large player है, सबसे largest player है, तो अगर हम 10% market share भी चाइना से ले पाए इंडिया की API industry अगले, दो-तीन सार में double हो जाएगी, तो डिवीज को फाइदा मिलेगा मेरे ख्याल से, डिवीज को supply करते हैं, companies जैसे Alkyl Amis, जैसे की GMM Formula, इनको भी फाइदा मिलेगा, और इसलिए यह जो पूरा complex है फार्मा का, speciality chemicals, फार्मा हमारा रवया रहा है कई सालो से कि इसमें जादा निवेश करना चाहिए, दूसरा सेक्टर जहां पे मेरे को लगता है, आगे जाते होए नंबर आकड़े और इंप्रूव करेंगे है, हमारा small cap company है, prudent corporate इसमें निवेश है, यह company mutual fund बेचती है, insurance policies बेचती है, मेरे ख्याल से जैसे जैसे हम 2024 elections की तरफ बढ financialization को प्रोचसा मिलेगा, prudent corporate जैसा distributor slash wealth manager इन companies का भी की हालत improve होगी आगे जाते होगी, और final sector जहां पे हमको runway बहुत लंबा दिख रहा है, बहुत बढ़ा दिख रहा है, is building materials, इंडिया में home ownership सबको चाहिए, सबको घर खरीनना है, जैसे rates नीचे जाएंगे अगले दो साल में home ownership और बढ़ेगी, हमको real estate stocks पसंद नहीं है, cements पसंद नहीं है, हमको building materials से बहुत लगाव है, astral, poly, pedalite, Asian paints, budget paints, इन stocks में हमारा बढ़ा निवेशा है, मेरे कहाल से earnings outlook इन stock पेले बढ़ अच्छी है All right, yes, Saurabh, बिल्कुल हमने देखा कि आपने prudent art भी किया है, आपने kings of capital portfolio में, Saurabh, आपने TCS पर तो view दिया, क्योंकि वह उसमें आपकी position है, लेकिन overall IT पर इस वक्त technology stocks पर view क्या बनाएं, investors, अभी आपने भी आज जैसे कि, जो interest rate है वो शाद पीक पर हैं, और इस anticipation में IT stocks च इतना supportive environment IT के लिए बनता हुआ दिख रहा है, या फिर आपको लगता है कि अभी भी एक-दो quarter की pain है? दुनिया के जो 500-600 बड़े companies हैं, उनको cloud migration करनी है, उनको AI चाहिए, उनको आपके मेरे जिंदगी के साथ जुडने के लिए और technology का इस्तमाल करना है, और जाहिर है वो इंडियन IT services के पास ही आएंगे, वेस्ट में, Barring Accenture, वेस्ट के पास इस प्रकार का विशाल IT services provider really है नह जो मेरे को समझ नहीं आता किसलिए लोग IT services में in-out करते हैं, speculation किसलिए करते हैं, IT technology का जमाना है, अगले 10-20 सार, technology companies, IT services companies के लिए बहुत सारा काम रहेगा, इसलिए हम जुड़े रहते हैं TCS के साथ और कुछ खास दिमाग नहीं भोड़ते कि एक तो इस वाटर weakness आएग या नहीं आएगी, honestly मैंने को यह काफी अजीब सा लगता है, लोग का TCS के साथ speculation करना है, सुरफ सर अगर हम consumption वाले space की बात करें, तो ITC देखिए, अब record highs पर trade कर रहा है, 500 रुपे क्यास पास किभाव हो गये हैं, आपकी नजर कहां पर है, किसी को अगर खपत वाले space में कुछ खरीदना हो, तो आप क्या सुझाएंगे? इसले की 12-13% टॉप लाइन, 15-16% बॉटम लाइन, कैश का भंडार, विशाल, पावरफुल कंपनी, इसले नेसले में हम जम कर निवेश करते हैं, उसके अलावा मेरे को FMCG में थोड़ा डर है, COVID के बाद FMCG का जो society का जो निशला श्रेणी है, उसकी खरीदारी थोड़ी कम हुई है, जैसे मैंने थोड़ी दे पहले बोला, हमारी focus है थोड़ी जादा building materials पर और retail में हमारे पास, retail में हमारे पास tighten में बड़ा सा holding है, आगे जाते हुए शायद कुछ एक-दो retail as a mod, और आट करें, V-Mart भी हमारे small cap portfolio में है, V-Mart के numbers भी जहां तक मेरे को दिख रहा है, improve ह हो रहे हैं, COVID से बाहर आ रहा है, V-Mart धीरे-दीरे, but retail, retail जिस प्रकार के products आपके दर्शक खरीते हैं, retailer के थूँ, उसका हम फायदा उठाना की कोशिश कर रहे हैं, आपके दर्शक के नीचे वारी जो श्रेनी है, वहाँ पे हमको थोड़ा चिंता है, उनके पास jobs है या नही पैसे हैं, उसके उपर थोड़ी सब को आशंका है, सौरब ये auto companies पर आपका take क्या है, क्योंकि तो कि आप long term के लिए लेती हैं, और long term के हिसाब से दिखा जा तो इसमें e-wecker वाली story काफी समय से चल भी रही है, आप तो बहुत सरे लोगों को पता भी है इसके बारे में, तो आप two wheelers में बात करें या four wheelers में बात करें या CVS commercial vehicle में बात करें, हमारे देश में auto company सारे मोटा मोटी एक दूसरे की तरह ही है, कोई एक दूसरे से जादा आगे नहीं है, इसलिए क्या होता है, इनकी across a ten year cycle, एक तेजी और मंदी का cycle अगर आप जोड़ दे, ये nifty को all perform करने बहुत struggle करते हैं, बारिंग आईशर मोटर्स हमारे पास कोई auto OEM portfolio में है नहीं, auto ancillary में भी हमारे पास जादा holdings नहीं है, केवल सुपरजीत है, और EV में मैं को कुछ खास ऐसा दिखा नहीं है इंडिया में EV में, इससे लग रहा कि कोई इंडिया में EV में competitive advantage हासल कर पा रहा है, सारे के सारे OEMs CME काम कर रहे हैं EV में, इसलिए auto में एक सेक्टर है जो whilst economic उचाल में यह अच्छा परफार्म करता है, competitive advantage वाले खिलाडी तोरे काम है इस सेक्टर में All right, one last question, क्योंकि आपके पास diagnostic counters भी और आपने विज़ा diagnostic भी रीसंटली आठ किया है कुछ समहीने पहले, Pharma, Diagnostics versus Pharma, या फिर अब भी आपको Diagnostics space ही पसंदा आता है, कैसा वियू रहेगा? इन आसमान का फरक है मेरे ख्याद से, Pharma में, Pharma में याद रहेखे, Diagnostics Lab is an API producer primarily and contract manufacturing करता है, Diagnostics अपनी दवाई अपने brand पे नहीं बेचता, ना हिंदुस्तान में बेचता है, ना विदेश में बेचता है, Diagnostics थोड़ाँसा downstream है, थोड़ाँसा upstream है, I'm sorry, India के जो branded Pharma players है, again उनके पास कुछ खास competitive advantage हैं को नजर नहीं आती है, आप इंदुस्तान में बेचो या US में बेचो, आप सारे जो branded Pharma players है, उस मोटा मोटी मेरे ख्याद से, सेम ही चीज़ करते हैं, सस्ते में दवाई बनाते हैं, अपना sticker चिपकाते हैं, और विदेश में सस्ते में बेचने क आप रयाज करते हैं, उसे खास जिंदेगी में आप कमा नहीं पाऊगे, diagnostic players on the other hand, अगर आप उनके return on capital के आखड़े देखें, 30, 35, 40%, वहां पे competitive advantage भारी है, नौर्थ में, नौर्थ और एस्ट में, डॉक्टर लाल का, वेस्ट में, मेट्रोपोलिस का, साउथ में हैं, मतलब एक हाथ के उगलियों में किन सकते हो, कितने organized players Indian diagnostics place में है, space विशाल है, करीबन 10 billion dollar की industry है, केवल 20% industry organized players के हाथों में है, इसलिए unorganized to organized shift काफी भारी रहेगी, barriers to entry around reputation, doctor connect, hub and spoke networks काफी बड़े हैं, इसलिए इस space हमने, जोर शोर से last एक साल में, जैसे ऐसे correction आई इन stocks में, हमने विजया में, मेट्रो पॉलिस में position बनाया है, और हमने बना डॉप्टर लाल का position को double किया है last summer. ठीक है, सुरब सर, बहुत शुक्रिया आपका इस समय देने के लिए और इन तमाम sectors पर और शेयरों पर अपना view हमसे share करने के लिए.